बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cooking with Malika. उम्मीद है कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो व्यूवर्स, आज हम बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बनाने जा रहे हैं mutton paya, यानी कि छोटे जानवर के पाए बनाने जा रहे हैं। बहुत ही टेस्टफुल बनने वाले हैं, बहुत ही मज़ेदार सी और हेल्दी किस्म की ये recipe है। तो व्यूवर्स, ये पाए मज़ेदार तो बनेंगे ही इंशाल्लाह। ये हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा मुफीद हैं, हमारी टांगों की मजबूती के लिए, हड्डियों की मजबूती के लिए पाए बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करते हैं। तो चलिए बस देख लेते हैं कि हमने ये मज़ेदार से पाए और वो भी विदाउट प्रेशर कुकर कैसे रेडी किए। सबसे पहले हमें पाए धोने हैं। आठ अदद मैंने बकरे के पाए ले लिए हैं। इनको धोना कैसे है जल्दी से आपको बताते चलूँ। आपने आटा लगा के इसको रख देना है तकरीबन दस से पंद्रह मिनट के लिए और इसको आटे के साथ मल मल के धो लेना है। इससे क्या होगा कि बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएंगे और उसके बाद इसको आपने वॉश करके बास्केट में डाल देना है। तो बस सिंपल सा तरीका है, इससे आपके पाए बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से साफ़ हो जाएंगे। तो चलिए बस अब हम recipe की जानिब बढ़ते हैं। आपको ये recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन फ़ौरन से मिल सके, जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो एक बर्तन हमने ले लिया है, इसके अंदर हमने पाए शामिल कर दिए हैं और यहाँ पे पाँच अदद आपको प्याज नज़र आ रहे हैं। इसमें से दो अदद प्याज हमने रफली कट करके इसके अंदर शामिल कर देने हैं और जो बाकी तीन अदद प्याज हैं उसका हम पेस्ट रेडी करेंगे। और पेस्ट को हमने कहाँ पे यूज़ करना है मैं इंशाल्लाह आपको ज़रूर बताऊँगी। तो यहाँ पे बस हम प्याज कट करके इसके अंदर शामिल कर रहे हैं और आपने प्याज को रफली ही कट करना है क्योंकि जब हम पाए गलाएंगे तो उसके साथ ही प्याज भी गल जाएंगे। दो अदद प्याज शामिल करके डाल दिए हैं। तीन अदद प्याज कट करके हमने साइड पे रख दिए हैं जिसका हम पेस्ट बनाने वाले हैं। दो टेबल स्पून भर के इसमें शामिल कर देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट और साथ ही इसके अंदर शामिल कर देंगे हाफ़ टी स्पून हल्दी। हल्दी पाउडर शामिल करने के बाद इसके अंदर हमने कुछ साबुत मसाले शामिल करने हैं जिसमें चार अदद हरी इलायची हैं, हाफ़ टी स्पून के करीब है काली मिर्च, एक छोटा टुकड़ा हमने ले लिया है जायफल का और छोटा टुकड़ा ही ले लिया है जावित्री का। और साथ ही बस यहाँ पे तीन अदद मैंने ले लिए हैं सिनामन स्टिक्स यानी कि दालचीनी के टुकड़े, चार से पाँच अदद लौंग ले लिए हैं, तीन तेज़पात ले लिए हैं, एक टीस्पून ले लिया है ज़ीरा और साथ ही एक टीस्पून ले लिया है सौंफ। तो इन चीज़ों को हमने इसके अंदर शामिल कर देना है। दो अदद बड़ी इलायची भी इसके अंदर शामिल करके इसको हमने कुक करना है। इसके साथ इससे क्या होगा कि पाए की जो मखसूस स्मेल है वो ख़त्म हो जाएगी और यखनी के अंदर इन सारे ही साबुत मसालों का बहुत ही अच्छा फ्लेवर और खुशबू आएगी। तो चलिए बस अब हम पानी शामिल कर देते हैं। चार से पाँच लीटर पानी आपने इसके अंदर शामिल कर देना है और इसको कुक करने के लिए छोड़ देना है। पहले आपने इसको बॉयल करना है। बॉयल आने के बाद लो फ्लेम पे तकरीबन चार से पाँच घंटे के लिए इसको आपने गलने तक पका लेना है। अगर आप प्रेशर कुकर में पकाना चाहते हैं तो चालीस से पैंतालीस मिनट दरकार होंगे इसको पकाने के लिए या गलाने के लिए। आठ से दस विसल आने के बाद तकरीबन चालीस से पैंतालीस मिनट तक आप इसको पकाएंगे तो ये गल जाएंगे। तो हम तो इसको एक आम वेसल में गला रहे हैं, इसलिए चार से पाँच घंटे हमें लग जाएंगे। साथ ही हम प्याज की पेस्ट रेडी करके रख लेते हैं और यहाँ पे चार से पाँच अदद हरी मिर्चें हैं। जितना तीखा आपको पसंद है उस लिहाज से आपने हरी मिर्चें इसके अंदर डाल देनी है और इसका पेस्ट बना के रख लेना है। तो यहाँ पे वह तकरीबन पाँच घंटे गुजर चुके हैं। हमने मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको कुक कर लिया है और पाए भी आप देख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से गल चुके हैं। ये देखिए, हाथ लगाने से ही बोटी बिल्कुल सेपरेट हो रही है। तो बस इसी तरह के गले हुए और यखनी के साथ हमें पाए चाहिए थे। यखनी भी आप देख सकते होंगे काफ़ी हद तक उसका पानी रिड्यूस हो चुका है। तो पाए हम अलग कर लेंगे और इसकी यखनी अलग करके रख लेंगे। दूसरी साइड पे हमने क्या करना है, थ्री बाई फोर्थ कप या एक कप आप ऑयल ले लें, उसको अच्छे तरीके से गर्म कर लें और जो प्याज का पेस्ट बना के रखा है उसके अंदर शामिल कर दें और गोल्डन कलर आ जाने तक फ्राई कर लें। चार से पाँच मिनट में ही इंशाल्लाह इसका कलर गोल्डन हो जाएगा। तो यहाँ पे बस प्याज हमने फ्राई कर लिया है और गोल्डन कलर में आ चुका है। अब हम इसके अंदर एक टेबल स्पून भर के शामिल कर देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। दो टेबल स्पून हमने पहले शामिल किया था यखनी बनाते हुए और एक टेबल स्पून अब हमने शामिल कर दिया है। इसको भी फ्राई करना है तकरीबन एक से दो मिनट के लिए ताकि इसकी रोस्ट स्मेल ख़त्म हो जाए और ये भी एक गोल्डन कलर में आ जाए। अब व्यूअर्स हम इसके अंदर शामिल कर देंगे हरी मिर्चें जिसका पेस्ट बना के रखा था। इसके साथ हमने इसको फ्राई करना है एक से दो मिनट के लिए। तो जैसे जैसे इन चीज़ों को फ्राई करेंगे एक अच्छा सा टेक्सचर और खुशबू आती जाएगी। तो चलिए बस प्याज, लहसुन अदरक का पेस्ट और हरी मिर्चों का पेस्ट फ्राई हो चुका है। अब हम इसके अंदर मसाले शामिल कर देते हैं। दो टीस्पून इसके अंदर शामिल कर देंगे सुर्ख मिर्च पाउडर, या आप मिर्चें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक टीस्पून भर के शामिल कर देंगे इसके अंदर कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे इसका कलर भी अच्छा आ जाएगा और फ्लेवर भी अच्छा हो जाएगा। और साथ ही बस हम इसके अंदर हाफ़ टी स्पून के करीब शामिल कर देंगे हल्दी पाउडर। इन सारे स्पाइसेस को आपने लो फ्लेम पे फ्राई करना है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे, दो से तीन टीस्पून आप नमक शामिल कर सकते हैं। दो टीस्पून इसके अंदर शामिल कर देते हैं खुश्क धनिया पाउडर जो कि रोस्टेड है, और साथ ही एक टीस्पून भर के शामिल कर देते हैं ज़ीरा पाउडर, ये भी रोस्टेड है। तो बस इन सारे स्पाइसेस को हमने बिल्कुल लो फ्लेम पे तकरीबन पाँच मिनट के लिए भून लेना है, थोड़ा थोड़ा सा पानी शामिल करके। जैसे ही पानी खुश्क होगा थोड़ा सा पानी और शामिल करेंगे और उसकी भुनाई कर लेंगे। भुनाई करने से क्या होगा कि गले को मिर्चें भी नहीं लगेंगी और बहुत अच्छा टेक्सचर और खुशबू आएगी। तो यहाँ पे बस पानी थोड़ा सा मैंने और शामिल किया है और इस तरह तकरीबन एक कप पानी मैंने शामिल कर दिया है थोड़ा थोड़ा करके, और इसकी भुनाई कर ली है। इसकी भुनाई करना बहुत ज़रूरी है, यहाँ पे थोड़ा सा आपको मेहनत करनी होगी और मसाले को अच्छे तरीके से भूनना होगा। दो दो टमाटर हैं जिसके छिलके मैंने उतार लिए हैं और इसकी प्यूरी रेडी कर ली है, यानी कि इसकी पेस्ट बना ली है। ब्लेंडर जग में इसको डाल के पीस लिया था। इसके अंदर शामिल करके इसको भी हमने उतना फ्राई करना है कि जिससे टमाटर का पानी अच्छे तरीके से खुश्क हो जाए। यहाँ पे वह तकरीबन सौ ग्राम दही ले लिया है। इसको बीट करने के बाद आपने शामिल कर देना है और फ्लेम स्लो कर देना है और स्लो फ्लेम पे तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए दही को भी पका लेना है ताकि दही की भी रोज़ स्मेल ख़त्म हो जाए।
और दही भी अच्छे तरीके से पक जाए। तो दही को हमने उतना भूनना है कि जिससे ऑयल सेपरेट हो जाए और मसाला अच्छे तरीके से भुन जाए। तो यहाँ पे बस मसाला रेडी हो चुका है। अब हमने जो पाए गला के रखे थे इसको इसके अंदर शामिल कर देते हैं। इसकी यखनी हमने अलग कर ली है। और वीवर्स जो हमने प्याज रफली कट करके डाला था ना यखनी बनाते हुए, उसको भी साथ ही इसके अंदर शामिल करना है। प्याज इतना गल चुका है कि जब हम पाए की भुनाई करेंगे तो प्याज भी अच्छे तरीके से मैश हो जाएंगे। तो यहाँ पे व्यूअर्स कोशिश कीजिएगा कि डोई का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि पाए अच्छे तरीके से गले हुए हैं। डोई इस्तेमाल करेंगे तो ये बिल्कुल ही इनकी बोटियाँ मैश हो जाएंगी। स्पैचुला ले लीजिएगा या आप तेज़ धार वाला चम्मच ले लीजिएगा, उससे पाए को आपने साइड से घुमाते हुए फ्राई कर लेना है। पाए हम फ्राई करेंगे कि जब तक कि इसका ऑयल सेपरेट ना हो जाए। तो यहाँ पे व्यूअर्स आपको ऑयल के बबल नज़र आना शुरू हो गए हैं। पाए भी हमने भून लिए हैं। तकरीबन चार से पाँच मिनट तक आपने पाए भून लेने हैं ताकि इसके अंदर स्पाइसेस का फ्लेवर भी आ जाए और ये इसकी भुनाई भी अच्छे तरीके से हो जाए। तो बस व्यूअर्स अब हमने यखनी जो निकाल के रखी थी इसके अंदर शामिल कर देंगे और इसको पका लेंगे पाँच मिनट के लिए। यखनी ज़्यादा ही रखिएगा क्योंकि पाए हैं, इसका थिक शोरबा अच्छा नहीं लगता और तबीयत पे भी थोड़ा भारी लगेगा। तो यहाँ पे बस हमने तकरीबन पाँच मिनट के लिए यखनी को पका लिया है पाए के साथ। अब हमने इसके अंदर कुछ और इंग्रेडिएंट्स ऐड करने हैं। कितने मज़े के और कितने यमी और बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में पाए रेडी हो चुके हैं। इसके अंदर हमने हाफ़ टी स्पून शामिल कर देने हैं काले मिर्च पाउडर और एक टीस्पून शामिल कर देना है गरम मसाला पाउडर जो कि रोस्टेड है। और साथ ही चार से पाँच अदद हमने हरी मिर्चें शामिल करनी है। इससे क्या होगा कि एक अच्छा फ्लेवर आ जाएगा, खुशबू आ जाएगी और साथ ही थोड़े से धनिया के पत्ते शामिल करके दो मिनट के लिए दम पे लगा देना है। तो ये लीजिए व्यूअर्स, मज़ेदार से पाए रेडी हो चुके हैं जो हमारी सेहत के लिए भी बहुत मुफीद हैं और बहुत टेस्टफुल भी बने हैं। इंशाअल्लाह व्यूअर्स आपको ये recipe ज़रूर पसंद आएगी। आपने इस recipe को ज़रूर ट्राई करना है और ट्राई करने के बाद फीडबैक देना मत भूलिएगा। इसको आप नान के साथ खाएं या खमीरी रोटी के साथ खाएं और ख़ूब इंजॉय कीजिए। इसके साथ ही व्यूअर्स इजाज़त चाहती हूँ, फिर हाजिर होंगी एक नई recipe के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।